हेलो दोस्तों, जय मसीह की। मेरा नाम है Vineesh Masih. Beautiful Bible stories में आप सभी का स्वागत है।
वीडियो में हम लोग दानियल की कहानी को देखेंगे और यह भी देखेंगे कि दानियल सच में अपने परमेश्वर के प्रति विश्वास करता था। दानियल कौन था और उसके साथ ऐसी कौन सी घटना घटी थी। प्रियो, दानियल की पुस्तक ऐसे समय में लिखी गई थी जब एक मूर्ति पूजक राजा नबूकदनेस्सर यहूदियों को बुरी तरह सता रहा था और उनका दमन कर रहा था। इस पुस्तक में बहुत सी ऐसी बातें लिखी है जो सिर्फ उस समय ही नहीं बल्कि हमारे समय में भी घट रही है और अंत के समय में भी घटने वाली है। परंतु आज के वीडियो में हम एक प्रमुख भाग को देखने जा रहे हैं। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। यदि अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्द मिलने पाए। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। राजा नबूकदनेस्सर के द्वारा जब यहूदियों को बंदी बनाकर उसके राज्य में लाया गया था, तब उसी बंदी लोगों में ही यहूदियों के गोत्र का दानियल भी था। जैसा कि हमने पहले भी बताया कि राजा नबूकदनेस्सर एक मूर्ति पूजक राजा था। एक बार की बात है जब राजा ने अपने राज्य के दूसरे वर्ष में एक सपना देखा और उस स्वप्न के कारण उसका मन बहुत ही व्याकुल हो गया और उसे नींद नहीं आई। तब राजा ने आज्ञा दिया कि ज्योतिषियों, तंत्री और टोनहों और कसदी लोगों को बुलाया जाए कि वे राजा को उसका स्वप्न बता सके। राजा के बुलाने पर वे सभी लोग हाजिर हुए। तब कसदियों ने राजा से अरामी भाषा में कहा, हे राजा, तू चिरंजीवी रहे, अपने दासों को स्वप्न बता और हम उसका फल बताएंगे। राजा ने कसदियों को उत्तर दिया, मैं यह आज्ञा दे चुका हूँ कि यदि तुम फल समेत स्वप्न को ना बताओगे तो तुम टुकड़े टुकड़े किए जाओगे और तुम्हारे घर फुकवा दिए जाएंगे। पर यदि तुम फल समेत स्वप्न को बता दो तो मुझसे भांति भांति के दान और भारी प्रतिष्ठा भी पाओगे। इसलिए तुम मुझे फल समेत स्वप्न बताओ। उन्होंने दूसरी बार कहा, हे राजा, स्वप्न तेरे दासों को बताया जाए और हम उसका अर्थ बता देंगे। राजा ने उत्तर दिया, मैं निश्चय जानता हूँ कि तुम यह देख कर कि राजा के मुंह से आज्ञा निकल चुकी है, समय बढ़ाना चाहते हो। इसलिए यदि तुम मुझे स्वप्न ना बताओ तो तुम्हारे लिए एक ही आज्ञा है, क्योंकि तुमने गोष्ठी की होगी कि जब तक समय ना बदले तब तक हम राजा के सामने झूठी और गपशप की बातें कहा करेंगे। इसलिए तुम मुझे स्वप्न बताओ, तब मैं जानूंगा कि तुम उसका अर्थ भी समझा सकते हो। कसदियों ने राजा से कहा, पृथ्वी भर में ऐसा कोई मनुष्य नहीं जो राजा के मन की बात बता सके, और ना कोई ऐसा राजा या प्रधान या हाकिम कभी हुआ है जिसने किसी ज्योतिषी या तंत्री या कसदी से ऐसी बात पूछी हो। जो बात राजा पूछता है वह अनोखी है, और देवताओं को छोड़कर जिनका निवास मनुष्यों के संग नहीं है और कोई दूसरा नहीं जो राजा को यह बता सके।
इस पर राजा ने झुंझलाकर और बहुत ही क्रोधित होकर बेबीलोन के सब पंडितों का नाश करने के लिए आज्ञा दे दिया। अतः यह आज्ञा निकली और पंडित लोगों का घात होने पर था और लोग दानियल और उसके संगियों को भी ढूंढ रहे थे कि वे भी घात किए जाए। तब दानियल ने अंगरक्षकों के प्रधान अरियोक से, जो बेबीलोन के पंडितों को घात करने के लिए निकला था, सोच विचार कर और बुद्धिमानी के साथ कहा और राजा के हाकिम अरियोक से पूछने लगा, यह आज्ञा राजा की ओर से ऐसी उतावली के साथ क्यों निकली है? तब अरियोक ने दानियल को सारी बातें बता दिया। इसके सुनने के बाद दानियल ने अंदर जाकर राजा से विनती किया कि उसके लिए कोई समय निर्धारित किया जाए कि वह महाराज को उसका अर्थ बता सके। इसके बाद दानियल अपने घर जाकर अपने साथ तीन साथियों को, जो शद्रक, मेशक और अबेदनगो से ये कहा कि तुम लोग स्वर्ग के परमेश्वर से मेरे लिए प्रार्थना करो कि वह राजा के उसके स्वप्न सहित उसका अर्थ बता सके। तब उसी रात को दानियल को दर्शन के द्वारा राजा के स्वप्न को और उसका अर्थ परमेश्वर ने बता दिया। इसके बाद दानियल ने राजा को उसके स्वप्न और उसका अर्थ भी सही सही बताया, जिसको सुनने के बाद राजा नबूकदनेस्सर अपने मुंह के बल गिरकर दानियल को दंडवत किया और उसे भेंट देकर सम्मानित भी किया और यह भी कहा कि सच तो यह है कि तुम लोगों का परमेश्वर सब ईश्वरों का ईश्वर, राजाओं का राजा और भेदों का खोलने वाला है, इसीलिए तो यह भेद प्रकट कर पाया। राजा ने दानियल का पद बड़ा कर दिया और उसे बेबीलोन के सारे प्रांत पर हाकिम और बेबीलोन के सब पंडितों पर मुख्य प्रधान बना दिया। इसके बाद दानियल ने अपने साथियों को भी ऊंचे पदों पर रखने के लिए विनती किया और दानियल स्वयं राजा के दरबार में रहा करता था। इन सब के कुछ समय बाद राजा ने तीन लोगों को अधिपति ठहराया। वे सारे अधिपतियों का लेखा ले सके, जिसमें से कि दानियल भी एक था। परंतु दानियल के साथ वाले अधिपतियों ने दानियल के विरुद्ध युक्ति निकाली कि इसे कैसे इस पद से हटाया जाए, क्योंकि दानियल के साथ परमेश्वर का आत्मा रहता था और उसके द्वारा सारा काम अच्छे से हो जाता था। तब गवर्नरों ने भी आपस में सम्मति की कि ऐसी आज्ञा निकाल दे कि ऐसी कड़ी आज्ञा निकाला जाए कि तीस दिन तक जो कोई हे राजा तुझे छोड़ किसी और मनुष्य या देवता से विनती करे, वह सिंहों की मान में डाल दिया जाए। इसलिए अब हे राजा ऐसी आज्ञा दे और इस पत्र पर हस्ताक्षर कर, जिससे यह बात मादियों और फारसियों की अटल व्यवस्था के अनुसार बदली ना जा सके। तब राजा ने उस आज्ञा पत्र पर अपना हस्ताक्षर कर दिया। जब दानियल को मालूम हुआ कि उस पत्र पर हस्ताक्षर किया गया है, तब वह अपने घर में गया और उसकी उपरौठी कोठरी की खिड़कियां यरूशलेम की ओर खुली रहती थी और अपनी रीति के अनुसार जैसा वह दिन में तीन बार अपने परमेश्वर के सामने घुटने टेक कर प्रार्थना और धन्यवाद करता था, वैसा ही तब भी करता रहा। तब उन पुरुषों ने उतावली से आकर दानियल को अपने परमेश्वर के सामने विनती करते और गिड़गिड़ाते हुए पाया।
अतः वे राजा के पास जाकर उसकी आज्ञा के विषय में उसे कहने लगे कि हे राजा, क्या तूने ऐसा आज्ञा पत्र पर हस्ताक्षर नहीं किया कि तीस दिन तक जो कोई तुझे छोड़ किसी मनुष्य या देवता से विनती करेगा, वह सिंहों की मांद में डाल दिया जाएगा? राजा ने उत्तर दिया, हाँ, मादियों और फारसियों की अटल व्यवस्था के अनुसार यह बात स्थिर है। तब उन्होंने राजा से कहा, यहूदी बंदियों में से जो दानियल है, उसने हे राजा, ना तो तेरी ओर कुछ ध्यान दिया और न तेरे हस्ताक्षर किए हुए आज्ञा पत्र की ओर। वह दिन में तीन बार विनती किया करता है। यह बात सुनकर राजा बहुत उदास हुआ और दानियल को बचाने के उपाय सोचने लगा और सूर्य के अस्त होने तक उसे बचाने का यत्न करता रहा। तब वे पुरुष राजा के पास उतावली से आकर कहने लगे, हे राजा, यह जान रख कि मादियों और फारसियों में यह व्यवस्था है कि जो जो निषेधाज्ञा और आज्ञा राजा ठहराए वह नहीं बदल सकती। तब राजा ने आज्ञा दी और दानियल लाकर सिंहों की मांद में डाल दिया गया। उस समय राजा ने दानियल से कहा, तेरा परमेश्वर जिसकी तू नित्य उपासना करता है वही तुझे बचाए। तब एक पत्थर लाकर उस गड्ढे के मुंह पर रखा गया और राजा ने उस पर अपनी अंगूठी से और अपने प्रधानों की अंगूठियों से मुहर लगा दी कि दानियल के विषय में कुछ बदलने ना पाए। तब राजा अपने महल में चला गया और उस रात को बिना भोजन पड़ा रहा और उसके पास कुछ भी सुख विलास की कोई वस्तु नहीं पहुंचाई गई और उसे उस रात नींद भी नहीं आया। पौ फटते ही राजा उठा और सिंहों के गड्ढे की ओर फुर्ती से चला गया। जब राजा गड्ढे के निकट आया तब शोक भरी वाणी से चिल्लाने लगा और दानियल से कहा, हे दानियल, हे जीवते परमेश्वर के दास, क्या तेरा परमेश्वर जिसकी तू नित्य उपासना करता है तुझे सिंहों से बचा सका है? तब दानियल ने राजा से कहा, हे राजा, तू युग युग जीवित रहे। मेरे परमेश्वर ने अपना दूत भेजकर सिंहों के मुंह को ऐसा बंद कर रखा कि उन्होंने मेरी कुछ भी हानि नहीं की। इसका कारण यह है कि मैं उसके सामने निर्दोष पाया गया और हे राजा, तेरे सामने भी मैंने कोई भूल नहीं की है। तब राजा ने बहुत आनंदित होकर दानियल को गड्ढे में से निकालने की आज्ञा दी। अतः दानियल गड्ढे में से निकाला गया और उस पर हानि का कोई चिन्ह ना पाया गया, क्योंकि वह अपने परमेश्वर पर विश्वास रखता था। तब राजा ने आज्ञा दी कि जिन पुरुषों ने दानियल की चुगली खाई थी वे अपने अपने बाल बच्चों और स्त्रियों समेत लाकर सिंहों के गड्ढे में डाल दिए जाए। और वे गड्ढे की पेंदी तक भी ना पहुंचे थे कि सिंहों ने उन पर झपट कर सब हड्डियों समेत उनको चबा डाला। तब दारा राजा ने सारी पृथ्वी के रहने वालों को देश देश और जाति जाति के सब लोगों और भिन्न भिन्न भाषा बोलने वालों के पास यह लिखा, तुम्हारा बहुत कुशल हो। मैं यह आज्ञा देता हूँ कि जहाँ जहाँ मेरे राज्य का अधिकार है वहाँ वहाँ के लोग दानियल के परमेश्वर के सम्मुख कांपते और थरथराते रहे।
क्योंकि जीवता और युगानुयुक्त रहने वाला परमेश्वर वही है। उसका राज्य अविनाशी और उसकी प्रभुता सदा स्थिर रहेगी। जिसने दानियल को सिंहों से बचाया है, वही बचाने और छुड़ाने वाला है और स्वर्ग में और पृथ्वी पर चिन्हों और चमत्कारों का प्रकट करने वाला भी है। इस प्रकार दानियल राजा और कुसरो फारसी दोनों के राज्य के दोनों में सुख और चैन से रहा था। यो इसराइलियों के बारह गोत्रों में से यहूदा गोत्र का दानियल भी यरूशलेम की लूट और यहूदियों की हार के दौरान बेबीलोन बंदी बनाकर ले जाया गया था। दानियल अपने यहोवा परमेश्वर को जानता था। दिन में तीन बार वो प्रार्थना नियमित तौर पर किया करता था। परमेश्वर के प्रति उसका विश्वास अटूट था। उसके साथ के अधिकारी उससे नफरत करते थे और उसे नीचा दिखाना चाहते थे, इसलिए उन्होंने राजा से कहा, तीस दिन तक कोई भी आपको छोड़कर दूसरे किसी को भी उपासना ना करे, क्योंकि वे ये बात जानते थे कि दानियल दिन में तीन बार अपने यहोवा परमेश्वर से प्रार्थना करता है। परंतु इस आज्ञा की कुछ भी चिंता किए बगैर दानियल ने अपने परमेश्वर से प्रार्थना करना जारी रखा। वो जानता था कि मुझे किसी मनुष्य या किसी दूसरे देवी देवता की उपासना नहीं करना है। दानियल को यहोवा परमेश्वर से प्रार्थना करते देख अधिकारियों ने राजा से उसे शेर की मांद में डलवाने पर जोर देने लगे। शेर की मांद में भी यहोवा परमेश्वर ने दानियल को बचाया, उसकी कुछ भी हानि नहीं हुई। ये स्टोरी हमारे विश्वास को बढ़ाने के लिए काफ़ी है। दानियल को शेर की मांद से बचाने वाला परमेश्वर आज भी हमारे साथ है, बशर्ते हमें अपने परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करना है। आशा करती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को अब मैं यहीं पर समाप्त करती हूँ। अब मैं मिलती हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में। आप सभी भाई बहनों को प्रभु यीशु मसीह के नाम में जय मसीह की।
तो दोस्तों, कैसी लगी आपको स्टोरी कमेंट में लिख के बताइए। आगे ही ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। जय मसीह की दोस्तों।